दोस्तो नासा को मंगल पर मिरी जीवन के लिए सबसे जरूरी चीज 3.5 अरब साल पुराने पत्थर में था खजाना तो आईए जानते हैं पूरी जानकरी दोस्तो नौ भारत टाइम्स के मुताबिक मंगल ग्रह पर नासा के सिक्यूर्टी रोवर ने चटान के सेंपल लिये हैं इस चटान में जीने के ये महतपूर्ण अवयो मिले हैं बैग्यानिक पहली बार मंगल पर कुल आरगेनिक कारबन का पता लगाने में काम्याब रहे हैं इस चट्टान का सेंपल लिया गया हुआ 3.5 अरब साल प्लानी मंगल ग्रह पर जीवन हो सकता है इसके कुछ संकेद देखने को मिली नासक के सिकर्टी मार्स रोवर द्वारा लिए गये चट्टान के सेंपल जीवन के महत्पूर्ण आवयो के संकेद देते हैं इन चट्टानो पहली बार मंगल के पथरों में आरगेनिक कार्बन के इकल मात्त राक पता लगाने में काम आभने नासक के अस से जारी कीगए बयान से नासा के के क्यूरियोल सिटी रोवर की डेटा का पयोग करने वाले बैग्यानिक ने पहली बार मंगल की चट्टानों में खुल आरगेनिक कार्बन को मापा है जो जीवन के अड़ों में एक टोमुग भटक है आरगेनिक कार्बन एक ऐसा कार्बन है जो हाइड्रोजन परवाड़ों से बंधा होता है इस धर्थी के सभी जीवों द्वारा बनाया और इस्तमाल किया जता है हलाकि आर्गेनिक कार्बन इस जीवों जैसे च्वाला मेक्षी बिस्टोर्ट और उलका पिंडर से भी आ सकता है नासा बैग्यानिक जेनिफर इस्टन ने बताया कि हमने प्रति 10 लाक से आर्गेनिक कार्बन को कम से कम 200 से 273 भाग में पाया है यह प्रिश्पी पर बहुत कम जीवन पाये जाने वाली अस्थाई चट्टानों में पाये जाने वाली मात्रा के बराबर है धैती पर इस तरह की चट्टाने दच्छिड अमेरिका में अटाकामा रेगिस्तान के कुछ हिस्सों में पायी जाती है इतनी ही मात्रा मंगल ग्रह के उलका पिंपो में भी मिलती है मंगल ग्रह पर जीवन के लिए आज उप्युक्त वातावलाण नहीं है लेकिन इस बात की प्रमाण है कि अर्बो साल पहले लाल चट्टानी ग्रह पित्वी जैसा ही था यहां पित्वी से ज़्यादा मोटा वातावलाण और पानी मौजूद था गेल केटर के एक 3.5 प्रम साल पुराने मदस्टोन पत्तर से यह सेंपल यह गये है रोवर ने अपने सेंपल एनालिसिस मार्स उपकरंट से इसका विसलेशन किया है तो दोस्तों इसी तरीके की जनकारी या वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक सेयर और सब्सक्राइब क